हिंदुस्तान के मुस्लिम पक्षकारों को नहीं, हिंदुस्तान के आम मुसलमान को समझना होगा कि जिनको हमारा रहनुमा बता के खड़ा किया गया, उनके हाथ में जब ताकत आई या उनकी जब आवाज़ इतनी बाबुलंद हुई कि उनके कहने से कुछ हो जाए, तो उन्होंने क्या मांगा। मैं मैं तो सिद्धांत की बातें नहीं, बड़ी बड़ी ज्ञान की बातें नहीं बताता, मैं तो इतनी प्रैक्टिकल बात बोलता हूं कि गांव तक सीधी दिल में उतर जाए। भाषण में क्या रखा, हम आप सबसे अच्छा भाषण देके निकल सकते हैं, झूठा, लेकिन जनता उसको नहीं मानती, जैसे नेताओं के भाषणों को नहीं मानती। जामा मस्जिद के आज के इमाम ने मुलायम सिंह के का सपोर्ट का सपोर्ट किया, तो उसके बदले में उन्होंने akhilesh yadav जब चीफ मिनिस्टर हुए क्या मांगा? ये नहीं मांगे कि सौ यतीम खाने खुलवा दो, मुसलमानों के लिए कोई इंडस्ट्री लगवाओ, नहीं, उनने कहा मेरे दामाद को पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड का चेयरमैन बनाओ, अल्पसंख्यक बोर्ड का नहीं। पॉल्यूशन कल्याण मेरे ख्याल से तलहा समझते होंगे और दानिश कुरैशी समझते होंगे पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड का मतलब क्या होता है। क्या उसे रिजर्व बैंक की समझो, उससे कम नहीं। क्या कब आंखें खोलोगे? छोड़ो भाजपा को, चूल्हे में डालो, अपना तो खोलो दिमाग। और आप आप, आप बहस में मत उलझिए, आपकी जानकारी ही बढ़ेगी इससे, ठीक है ना। बीपी सिंह प्रधानमंत्री, नहीं अभी समय नहीं दे पाएंगे, माफ करिए। बीपी सिंह प्रधानमंत्री हुए, जामा मस्जिद में आज के इमाम के अब्बा हुजूर हुआ करते थे। वो जामा मस्जिद गए, बोले हो इमाम साहब, बोले आओ भाई, बोले इमाम साहब हुक्म करो। उन्होंने एक अपने सेवादार को, जो लड़का उनका वफादार था, उसका हाथ पकड़ा दिया, बोले इसको कुछ बना दो। वो राजदूत हो गया, राज्यसभा में आ गया। अरे मैं कह रहा हूं कि आजमगढ़ के मुसल बुनकर मुसलमान के लिए क्या किया हमने। सलमान खुर्शीद को मंत्री बनाया, हमने इनके अब्बा हुजूर को बनाया, हमने जाकिर हुसैन साहब को बनाया। फर्रुखाबाद में क्या हुआ? मुसलमान की गरीबी हट गई, जरदोजी का काम करते करते उंगलियां गिल गल गई बच्चों की, आंखें चली गई। उनका भला कौन करेगा? बड़ा अच्छा बोले खुर्शीद साहब विदेश राज्य मंत्री थे। अरे क्या क्या झंडा गाड़ा सो तो बताओ। सलमान खुर्शीद कानून मंत्री, अरे कानून मंत्री छोड़िए, पितौरा में ही क्या क्रांति हो गई जिस गांव से आप हैं।
मेरा मन दुखी होता है जब मैं मुसलमानों की ओर देखता हूं। इतना छल किसी के साथ नहीं हुआ जितना उनके साथ उनके नेताओं ने किया। और आप भाजपा के पीछे लगे, आपकी दृष्टि ही गलत। दानिश कुरैशी जैसे लोग जो क्या सोच रहे हैं, ये गलत सोच रहे हैं। और अगर आप ऐसी भाषा बोलेंगे तो उसकी प्रतिक्रिया होगी। मैं नहीं दूंगा लेकिन देश देगा। क्या ये सवाल नहीं उठेगा? आपने कहा आने वाले सौ साल तक, हजार साल तक कोई भाजपा के साथ नहीं, नहीं जाए, जाए नहीं जाए वो भाजपा की किस्मत, मेरी तो है नहीं ना, मैं भाजपा का मेंबर हूं। लेकिन एक बात ध्यान रखिए, इस देश का कोई बड़ा हिंदू धर्म स्थान ऐसा नहीं जो मुस्लिम राजाओं बादशाहों के द्वारा तोड़ा नहीं गया हो। तब तो कई हजार साल तक, कयामत तक मुसलमान हिंदू आपके साथ फिर नहीं खड़ा हो। क्या ये ये कसौटी रखेंगे? बनारस में साड़ी में जिसका पैसा लग रहा है वो वो बनिया सेठ है, और जो बना रहा है वो मुसलमान है, उसका इलाका मुसलमानी इलाका है, वहां करीब 2000 साल से कपड़ा का काम हो रहा, 2000 साल से, जब इस्लाम पैदा नहीं हुआ तब से। तब तो औरंगजेब ने जब वहां काशी विश्वनाथ का मंदिर तोड़ा तो उसके बाद फिर मुसलमान से रिश्ता कैसे रहेगा? जैसे आपने ये कसौटी रखी। कैसी बातें करते हैं? सद्भाव का कोई सूत्र ढूंढने की बजाय टकराव की ओर जाना चाहता है देश। तब तो मथुरा में भी कृष्ण मंदिर तो टूटा था, उत्तर भारत का कोई मंदिर बचा नहीं, सोमनाथ से लेके और महाकालेश्वर तक कोई मंदिर नहीं बचा बड़ा जो तोड़ा नहीं गया। मथुरा में भगवान कृष्ण के मंदिर से भगवान कृष्ण की मूर्ति निकालकर आगरा की मस्जिद में सीढ़ियों के नीचे दफन कराई गई कि नहीं? नहीं, तब आप बाबरी मस्जिद का सवाल उठा रहे करें, इसलिए सौ साल तक कोई बात नहीं हो सकती। ये तर्क ठीक नहीं। इस देश में जितने बड़े मुस्लिम प्रभाव इन्फ्लुएंसर्स हुए, मैं ये शब्द इस्तेमाल करूंगा, पॉलिटिशियन इन्फ्लुएंसर्स, उन सबके यहां सरकारें जाती रहीं, उन सबके घर बड़े होते रहे, गाड़ियां महंगी होती रहीं, जलवा जलाल होता रहा। उन्हीं की बगल में एक फकीर भिखार भीख मांगता रहा, उनने उसकी चिंता नहीं की। बाई सिक्योरिटी उसको दे दी मुजफ्फरनगर में, जिसको दंगे में ढूंढा जा रहा था, वारंट था कप्तान की जेब में, उसको अचानक से टेलीफोन आता है, बोले इनको लखनऊ लेके आओ, जहाज भेजा है। वही डीएम वही एसपी मुजफ्फरनगर दंगे में जाके उनको सैल्यूट मारते हैं, ले जाते हैं, वहां से लखनऊ से लौटते हैं तो यहां बाई सिक्योरिटी के साथ।
उससे मुसलमान का भला हो रहा है क्या? नहीं ना, मौलाना साहब का भला हो गया। मैं जब उनसे मिलने गया तो करीब 20-22 सिपाही उनके यहाँ खाटों पे लेटे केले खा रहे थे। मौलाना भी खुश थे, बोले अब जलवा ठीक हो गया। इससे इससे तरक्की होगी? अगर इससे तरक्की है तो फिर सवाल उठता है, फिर भाजपा से पहले तरक्की क्यों नहीं हो गई? फिर 75 साल में भाजपा का जीवन काल कितना, वाजपेयी को भी जोड़ लो और 8 साल इनके जोड़ लो, कितना है मित्र? और एक बात ध्यान रखिएगा, 1977 में अटल बिहारी वाजपेयी अफगानिस्तान गए विदेश मंत्री के रूप में। वाजपेयी जी जिस होटल में रुकाए गए उस होटल का नाम था तनिष कनिष्क। कनिष्क, अगर मुझसे यहां कनिष्क। वाजपेयी जी ने पूछा, अफगानिस्तान के विदेश मंत्री उनके साथ थे, कि इस होटल का नाम कनिष्क क्यों है, आपका कनिष्क से क्या लेना देना? बकौल वाजपेयी जी उन्होंने उत्तर दिया उस समय के अफगानिस्तान के, अफगानिस्तान मुस्लिम राष्ट्र तब भी था, और मुसलमान आ, आ, विदेश मंत्री ने जवाब दिया कि, कि वाजपेयी जी हमारी पूजा पद्धति उपासना पद्धति अलग है, लेकिन पुरखे एक हैं, संस्कृति एक है, इसलिए ये कनिष्क है होटल का नाम। एक रास्ता ये भी हो सकता है साथ चलने का। अगर देश में भाजपा जीत रही है तो देश के लोगों के समर्थन से कोई पार्टी जीतती है। अगर पश्चिम बंगाल में ममता जी जीत रही हैं तो जनता के समर्थन से जीत रही ना, तो उत्तर प्रदेश में भाजपा जनता के समर्थन से जीत रही है, उड़ीसा में नवीन पटनायक जीत रहे हैं। तो हम ये कैसे कह सकते हैं कि ममता जी ठीक हैं, योगी जी गलत हैं? एक ही वोट से सब जीते हैं मित्र। परखिए, कसौटी पर रखिए, लेकिन ये देखिए कि आपके नाम पर जो लोग महत्वपूर्ण हुए हैं मुसलमानों के ठेकेदारी के नाम पर, उन्होंने कौम के लिए क्या किया, उन बड़े चेहरों से ये जरूर पूछिए, और जो गुजर गए उनका इतिहास पढ़िए कि क्या वो अपने इलाके तक में मुसलमानों का जीवन स्तर सुधार पाए। जाफर शरीफ साहब थे, बहुत बड़े आदमी थे, क्या दे के गए? अब्दुल गनी खान साहब थे, मालदा में आ, क्या क्या हुआ, मुसलमान वहां सरसब्ज हो गया, उससे ज्यादा गरीब नहीं कहीं। मैं इसे 100 बड़े नाम गिना दूंगा आजादी की बात से अब तक के।
ये सोचना होगा, उन लोगों के साथ खड़े होना चाहिए जो समाज के संप्रदाय, समाज के समूह के विकास की बात करें। ठेकेदारी बंद होनी चाहिए कि कोई मेरा ठेका लेके मुस्लिम नेता हो जाए और वोट लेके और फिर अपना काम आगे बढ़ा दे। नहीं, जो ननकू को आगे बढ़ाए, रज्जाक को आगे बढ़ाए, उस रास्ते पर चलिए।